हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका रेप्लिका World में। आज हम बात करेंगे verbal and non verbal intelligence test के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं Verbal Intelligence Test के बारे में कि Verbal Intelligence Test क्या होते हैं। तो जैसे कि हमें इसके नाम से पता चलता है Verbal, Verbal यानी जिसको शब्दों में बयां किया जा सकता हो, वर्ड और लैंग्वेज हो जिसमें, उसको हम Verbal कहते हैं। तो ये जो हमारे इंटेलिजेंस टेस्ट होते हैं जिनको हम Verbal Intelligence Test कहते हैं, इनमें जो क्वेश्चंस या जो प्रॉब्लम्स दी जाती हैं सब्जेक्ट को, वो वर्ड्स या लैंग्वेज की फॉर्म में उनको प्रेजेंट किया जाता है। और जो सब्जेक्ट होता है यानी जिसके ऊपर ये टेस्ट किया जा रहा है, वो भी आंसर वर्ड में ही या लैंग्वेज में ही उसको आंसर करता है। तो इसका जो जनरली फॉर्म होता है वो पेपर पेंसिल टेस्ट होता है, यानी Verbal Intelligence Test में ज़्यादातर पेपर पेंसिल टेस्ट लिया जाता है। यहाँ पर लैंग्वेज का यूज़ किया जाता है प्रॉब्लम को भेजने के लिए सब्जेक्ट तक, और सब्जेक्ट फिर आंसर भी लैंग्वेज में ही करता है। ये जो टेस्ट होता है इसकी वैलिडिटी अच्छी होती है और रिलायबिलिटी भी अच्छी होती है। अब ये जो टेस्ट है इसको इंडिविजुअल भी एडमिनिस्टर करा जा सकता है, यानी इंडिविजुअल इंटेलिजेंस टेस्ट में भी Verbal टेस्ट हो सकता है। अगर जब हम एक पर्सन का टेस्ट लेना चाहते हैं, सब्जेक्ट एक ही है हमारा, या कलेक्टिव भी हो सकता है। ठीक है, तो Verbal Intelligence Test हम ग्रुप टेस्ट भी ले सकते हैं वर्बली, Verbal Intelligence Test हम ग्रुप में भी ले सकते हैं और इंडिविजुअल में भी ले सकते हैं। अगर हम बात करें लिमिटेशंस की कि इसकी शॉर्ट कमिंग्स क्या, कमिंग्स क्या है, इसकी कमियां क्या हैं, तो कमी सबसे पहली ये है कि ये सिर्फ लिटरेट लोग ही दे सकते हैं टेस्ट, यानी सब्जेक्ट जो होगा हमारा, जिसकी हम इंटेलिजेंस को मेजर करना चाह रहे हैं, वो हमेशा पढ़ा लिखा होगा, तभी उस पर Verbal टेस्ट किया जा सकता है। दूसरी चीज़ ये कि ये उन्हीं लोगों पे किया जा सकता है जो कि सेम लैंग्वेज जानते हो, यानी जिस लैंग्वेज में आपने टेस्ट क्रिएट किया है उस लैंग्वेज वाले लोगों को ही ये टेस्ट दिया जा सकता है, यानी उन पर ही ये परीक्षण किया जा सकता है या उन पर ही ये टेस्ट किया जा सकता है। ठीक है, ये जो टेस्ट होता है ये बच्चों के इंटेलिजेंस मेजर करने के लिए सूटेबल नहीं होता है, क्योंकि बच्चे इतने ज़्यादा फैमिलियर नहीं होते हैं पेन पेपर टेस्ट से, तो इसलिए उनकी जो इंटेलिजेंस है उसको भी हम इससे मेजर नहीं कर सकते हैं। जो डल चिल्ड्रन है, यानी जो थोड़े बड़े बच्चे हैं पर डल हैं, उनको भी हम मेजर नहीं कर सकते उनके इंटेलिजेंस को भी इससे। नेक्स्ट आता है Non-verbal Intelligence Test। अगर Non-verbal Intelligence Test की बात करें तो इस वाले टेस्ट में जो क्वेश्चंस और प्रॉब्लम्स होती हैं उसमें लैंग्वेज नहीं होती है मीडियम, बल्कि जो प्रॉब्लम होती है वो कॉन्क्रीट ऑब्जेक्ट्स या फिगर्स की फॉर्म में दी जाती है और सब्जेक्ट को कुछ एक्टिविटी करके उनको आंसर करना होता है। जैसे कि कुछ ऑब्जेक्ट्स हैं, आपको उन ऑब्जेक्ट को शेप के अकॉर्डिंग एक साथ लगाना है कि जिन ऑब्जेक्ट की शेप एक जैसी है उनको एक साथ लगाओ, जिनकी अलग है उनको अलग लगाओ। या फिर कई बार ऐसा होता है कि आपको सीरी, सीरीज़ वाले नंबर्स या सीरीज़ वाली चीज़ें ऐसे ही दी रहती है, आपको उनको अरेंज करना पड़ता है सीरीज़ वाइज, यानी कि ऑब्जेक्ट्स या फिगर्स आपको दी हुई होते हैं। इसमें इसमें कोई लैंग्वेज की बाउंडेशन नहीं होती है और जो सब्जेक्ट होता है वो एक्टिविटी करके अपना आंसर देता है यहाँ पे। ठीक है, अब ये जो Non-verbal Intelligence Test है ये पेन पेंसिल टेस्ट भी हो सकता है, परफॉर्मेंस टेस्ट भी हो सकता है, मिक्सचर भी हो सकता है दोनों का। बस में फ़र्क ये होता है कि अगर ये पेन पेंसिल मोड में होता है तो वहाँ पे भी फिगर्स और ऑब्जेक्ट्स का ही रिलेशन होता है, और परफॉर्मेंस में तो आपको पता ही है कि अगर परफॉर्मेंस टेस्ट होगा तो सब्जेक्ट को कुछ एक्टिविटी के थ्रू आंसर देना होगा। तो अब अगर हम बात करें कि इसकी इम्पोर्टेंस क्या है और इसकी लिमिटेशंस क्या है, यानी इसका पॉजिटिव एस्पेक्ट क्या है, इसकी नेगेटिव एस्पेक्ट क्या है, तो पॉजिटिव एस्पेक्ट ये है कि हम इसको इंडिविजुअली और कलेक्टिवली दोनों तरीके से एडमिनिस्टर करा सकते हैं, यानी ग्रुप टेस्ट भी करा सकते हैं, इंडिविजुअल टेस्ट भी करा सकते हैं। और बच्चों की जो इंटेलिजेंस है वो भी इजीली यहाँ से मेजर हो सकते हैं। यहाँ पे लैंग्वेज की कोई बाउंडेशन नहीं है, तो दूसरी लैंग्वेज समझने वाला इंसान भी इस टेस्ट को दे सकता है। मान लीजिए कि आपने अरेंज किया है टेस्ट, दूसरी लैंग्वेज वाला पर्सन भी इसको दे सकता है, क्योंकि उसको लैंग्वेज में आंसर नहीं देना है, उसको एक्टिविटी परफॉर्म करके आंसर देना है। तो ये इसके कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स हैं। फिर बात आती है लिमिटेशंस की। कुछ लिमिटेशंस भी हैं इसके, जैसे कि इसका कंस्ट्रक्शन करना और स्टैंडर्डाइजेशन करना डिफ़िकल्ट होता है, ये एक्सपेंसिव होता है और डिफ़िकल्ट होता है इसका एडमिनिस्ट्रेशन, और ऑब्जेक्टिवली इसको मार्क कर पाना भी डिफ़िकल्ट होता है। तो ये बात होती है हमारे Verbal टेस्ट की। तो इस तरीके से हमने देखा कि Verbal और Non-verbal टेस्ट क्या होते हैं। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आपको लेक्चर पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और रेप्लिका World को सब्सक्राइब करें।